When it's loud mouth, sipping hard in the back of a booth, sold out. I can never get enough. Success is like.
सो, जैसा कि आपने ये वीडियो देख ही लिया होगा सो आज हम बात करने वाले हैं दो बड़े बड़े टॉपिक्स के ऊपर जिसमें सबसे पहला है levan saginashvili और Kirill सारिचेव का जो है एक प्रैक्टिस सेशन का मैच हुआ था कुछ हफ्तों पहले और उस मैच को लेके levan saginashvili ने अभी रिसेंटली एक पॉडकास्ट पे बहुत बड़े स्टेटमेंट्स दिए हैं और वो स्टेटमेंट जो है टॉप फाइव आर्म रेसलर्स को छोड़ के सबको चैलेंज देते हैं। सो, क्या वो स्टेटमेंट था वो हम इन डिटेल में इस वीडियो में आपको बताएंगे। और जो हमारा लास्ट टॉपिक रहेगा वो devon larratt के वाटर वेट कट को लेकर रहेगा, because हम बहुत सारे लोग जो है armwrestling कंपटीशन खेलते हैं बट हम जो है वेट कट नहीं कर पाते हैं सीरियसली। सो devon larratt ने एक महीने के अंदर 20 किलो किस तरीके से वेट कट किया है उसका हम आपको जो है एक मास्टर प्लान बताने वाले हैं। सो मेक श्योर ये वीडियो एंड तक देखिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और आपको बहुत कुछ सीखने मिलेगा इस वीडियो से। और जो भी लोग नए हैं मेक श्योर इस चैनल को subscribe करके रख दे, क्यों? Because ऐसे ही हम armwrestling के दुनिया से जुड़ी नेशनल इंटरनेशनल न्यूज़ आपको जो है पहुंचाते रहते हैं, वो भी हिंदी लैंग्वेज में। सो मेक श्योर आप subscribe किए भी है ना तो मत ही जाना। सो डायरेक्टली जंप करते हैं हमारे वीडियो की तरफ। सो यहाँ पे कुछ हफ्तों पहले जो है levan saginashvili और Kirill का प्रैक्टिस सेशन का मैच हुआ था। Kirill के यूट्यूब चैनल पे वो वीडियो आया था जहाँ पे इरैकली वगैरह भी थे। सो एज ही कैजुअली जो है levan और Kirill प्रैक्टिस कर रहे होते हैं और इरैकली भी जो है प्रैक्टिस वगैरह कर रहे होते हैं और Kirill कुछ पिन्स भी ले लेते हैं levan के ऊपर और इरैकली भी ले लेते हैं। वो ऐसे पिन दे रहे थे, अदरवाइज levan तो ऑब्वियसली पिन कर देंगे दोनों को। सो वहाँ पे जो है वो, वो जो है पावर जो है जज कर रहे थे Kirill का और अच्छा प्रैक्टिस सेशन था। अगर आपको भी देखना हो तो उनके चैनल पे जाके आप देख सकते हैं। और अभी रिसेंटली एक podcast सेशन जहाँ पे जेरी, levan, कोचरे वगैरह थे, वहाँ पे उन्होंने ये बोला कि Kirill का मैंने जो है पावर जज किया है और Kirill बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आर्म रेसलर है और वो इस समय इतने स्ट्रॉन्ग है कि वो किसी को भी जो है टॉप फाइव को छोड़ के चैलेंज दे सकते हैं।
He said Kirill Sarychev was like a month ago with him. They trained together. He is in a very high level now. He could arm wrestle anyone. He said maybe not top five guys, but everyone under.
और अगर ये सच है, जैसे कि levan saginashvili के काफ़ी ओपिनियन जो है सही जाते हैं, सो अगर ये बात सच है तो डेफिनेटली जो अपकमिंग दूसरा मैच आने वाला है ब्रायन शॉ का और Kirill का, वो जो है एक मिसमैच जैसा हो जाएगा क्योंकि Kirill काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है एज पर levan saginashvili। और मे बी शायद इसीलिए वो इतने ज़्यादा कॉन्फिडेंट थे। अपना जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ था east vs west 15 का, वहाँ पे वो ऑब्वियसली बोल रहे थे कि मैं, मेरे लिए जो है ये ब्रायन शॉ वाला मैच एक वार्म अप सेशन ही होगा। और उसके बाद तो वो devon को भी चैलेंज कर देता है कि हाँ devon मैं तुमको भी हरा दूंगा इस वार्म अप सेशन के बाद, कुछ जो है मुझे 2-3 साल लगेंगे बट डेफिनेटली मैं सबके लिए आ रहा हूँ। और ऑब्वियसली हमने जो है devon और Kirill का भी जो है अभी रिसेंटली, अ, प्रैक्टिस सेशन का मैच देखा, वहाँ पे भी devon larratt ने बोला था कि Kirill बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है। सो ये सारी बातें जो है Kirill के ऊपर लेके चल रही थी और हमारा जो लास्ट का टॉपिक रहेगा वो devon larratt के वेट कट को लेके रहेगा। सो यहाँ पे बहुत सारे लोग मुझे भी डीएम करते कि वेट कैसे कट करें armwrestling मैच के पहले। सो devon larratt का एक वीडियो आया था जहाँ पे उन्होंने स्टेप बाय स्टेप सब कुछ बताया था। सो, सबसे पहले तो उन्होंने एक महीने के अंदर 20 किलो वाटर वेट कट किया था और उन्होंने ये किस तरीके से किया था, सबसे पहले तो वो सिर्फ और सिर्फ पहले अपने जो जंक डाइट वगैरह था वो सब बंद किया। उसके बाद कार्निवोर डाइट पे वो जो है स्विच हो गए और कार्निवोर डाइट में मेनली जो है मीट एग्स ही खाया जाता है और कुछ भी नहीं खाया जाता है, वो भी raw raw in the sense मतलब कुछ मसाले वगैरह ज़्यादा नहीं, उसमें कुछ तेल वगैरह नहीं, कुछ भी नहीं, डायरेक्ट जो है कुक किया या ज़्यादा से ज़्यादा आप बोल सकते हैं बॉइल्ड चीज़ें जो हो, होती है उसमें। और ये जो है वो इस डाइट पे थे और साथ ही साथ बहुत सारा वॉकिंग करते थे वो। उन्होंने ये बताया कि बहुत ज़्यादा जो है वो वॉकिंग करते थे और लिक्विड डाइट बहुत कम था, वाटर भी बहुत कम इंटेक करते। सो इस तरीके से जो है उन्होंने 20 किलो का वाटर वेट कट कर लिया था। सो अगर आप लोग भी यही, आप लोग का भी अगर कंपटीशन वगैरह आएगा सो आप भी जो है ये चीज़ कर सकते हैं, आप स्विच कर सकते हैं। अगर आप वेजिटेरियन हैं सो आप जंक फूड वगैरह छोड़ सकते हैं, नॉर्मल जो रॉ फूड्स रहते हैं सैलड्स वगैरह उस पर जो है डिपेंड कर सकते हैं और थोड़ा मोड़ा जो है आप कार्ब्स खा सकते हैं और बहुत सारा कार्डियो वॉकिंग वगैरह कर सकते हैं, वाटर इंटेक थोड़ा कम रख सकते हैं। सो इस तरीके से आप भी जो अपना वाटर वेट कट कर सकते हैं। बट devon का वाटर वेट कट बहुत ज़्यादा मैसिव था, एक महीने में 20 किलो बहुत बड़ी बात है। सो बस ये थे कुछ आज के टॉपिक। सो हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीक एपिसोड में। सो तब तक के लिए stay tuned, like and subscribe, peace.